आज मैं आपको बहुत ज़रूरी प्रॉब्लम के बारे में बता रहा हूँ। ये लेब्राडोर बच्चा है और इसमें जेनेटिकली hip dysplasia की प्रॉब्लम है, जो एक जेनेटिक बीमारी है, जो आपको शुरुआत में अगर आप पकड़ लें तो बहुत हद तक इसको आप ठीक तो बिल्कुल हंड्रेड परसेंट नहीं हो सकता, लेकिन उस लेवल तक ठीक कर सकते हैं जहाँ पे इसकी लाइफ प्रॉपर हो, ये चल सके, भाग सके, दौड़ सके और इसको ऐसा कोई दिक्कत ना हो। आप देखोगे इसका जो पीछे का पैर है, आप ये देखो, ये मसल्स डिस्ट्रॉफी है, यहाँ पे मसल्स नहीं है, यहाँ से दब रहा है, ऊपर से देखोगे यहाँ से दब रहा है, चलने में इसको प्रॉब्लम है, दोनों पैर अंदर की ओर बो हो रहे हैं। ये टिपिकल सिम्टम्स है बच्चों में hip dysplasia का। आप अगर आपके पास कोई भी ब्रीड है और आप में ये टिपिकल सिम्टम देखे चलते हुए, जब नीचे का पैर मुड़ रहा हो, मसल्स मास डाउन हो और यहाँ पे ये वाला एरिया जो है उभरा हुआ हो, तो आप समझ लो आपके डॉग को hip dysplasia डेवलप हो रहा है। इमीडिएटली आप उसको अपने वेट के पास ले जाएं ताकि उसका प्रिवेंटिव you know care हो सके। ऐसे में आपको देखना है कि उसका वजन बिल्कुल नहीं बढ़ने देना है, उसको विटामिन डी का, कैल्शियम का, विटामिन डी बी ट्वेल्व का टेस्ट कराएं जो आपका वेट करेंगे। और उसके बाद अगर कोई डिफिशियंसी होती है, अगर कोई डिफिशियंसी होती है तो इमीडिएटली उसका क्यूरेटिव मेजर्स लिया जा सकता है। कुछ सप्लीमेंट्स अवेलेबल हैं hip dysplasia के लिए, जो अगर स्टार्टिंग से दिया जाए तो ऑलमोस्ट सेवेंटी परसेंट इस प्रॉब्लम को क्योर किया जा सकता है और आगे आपके डॉग को मेंटेन किया जा सकता है। एक खास चीज़ आपको ध्यान रखना होगा कि ऐसे डॉग में अगर hip dysplasia की प्रॉब्लम आपके वेट ने डायग्नोस किया है तो उसका वज़न बिल्कुल नहीं बढ़ने देना है, उसको प्रोटीन डाइट पे रहना है, रखना है, high carb diet, high fat diet बिल्कुल नहीं देना है, ताकि उसका हल्का मसल्स तो बढ़े लेकिन वज़न नहीं बढ़े। क्योंकि देखिए डॉग का वज़न जितना ज़्यादा बढ़ेगा, चूँकि ज्वाइंट में डिफॉर्मिटी है, वो लोड नहीं ले पाएगा और डॉग नीचे बैठता चला जाएगा। तो ऐसे में प्रॉपर मैनेजमेंट और अपने वेट का गाइडेंस लेके इसको केयर करें। Thank you very much friend, thank you.